दोस्तों, zomato लिमिटेड एक बहुत अच्छा इसके आईपीओ ने लोगों को पैसा बनाया था, जस्ट डबल पैसा कर दिया था इस शेयर ने सभी लोगों का। जिन लोगों ने आईपीओ, जिन लोगों को ये मिला, उन सभी लोगों का पैसा इसने जस्ट डबल करके दिखाया। बहुत अच्छा शेयर है और लेकिन आज की डेट में एकदम मट्टी पलीत हो रखी है इसकी भी और लगभग 61 के लेवल पर आ चुका है दोस्तों। एक सौ रुपये पर शायद ये लॉन्च हुआ था और आज सुबह से ही एक बहुत बड़ी मंदी का माहौल इस शेयर के अंदर चल रहा है और अभी पाँच परसेंट से भी ज़्यादा की बड़ी गिरावट इस शेयर ने अभी झेल ली है। इकसठ रुपये दस पैसे का लो जो कि अभी लगा रहा है ये share market अभी चालू है, तीन बजकर दस मिनट हुए हैं, अभी और भी मार्केट अभी चालू रहेगी। देखते हैं इस शेयर के अंदर आज कितनी बिकवाली होती है। इस शेयर ने बहुत ही ज़्यादा करेक्शन कर दिया है। पाँच दिन के अंदर 19 परसेंट, एक महीने के अंदर 27 परसेंट, छः महीने के अंदर तिरपन परसेंट का करेक्शन इस शेयर के अंदर देखने को मिला है। तो लोगों को, जो निवेशक हैं और लोग बड़े खुश थे इस शेयर के अंदर पैसा लगाकर, काफ़ी अच्छा पैसा भी बन रहा था, अच्छे अच्छे रिजल्ट्स भी आ रहे थे, लेकिन अभी ये शेयर गिर रहा है। एक न्यूज़ है मेरे पास इस शेयर के बारे में, साथ ही साथ चार्ट्स पर कुछ लेवल आप सभी को बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखें। दोस्तों, zomato stock ने बनाया ऑल टाइम लो, पैंसठ के नीचे आ गया भाव, अब क्या करें निवेशक। जी बीज की वेबसाइट पर ये शेयर आ गया है और बहुत अच्छा निगेटिव रिटर्न, बहुत ज़बरदस्त निगेटिव रिटर्न लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अभी एक सौ, वन सिक्सटी नाइन रुपये के लेवल को टच किया है इसने सोलह नवंबर 2021 को। बहुत अच्छा शेयर है और अभी ये शेयर बिल्कुल नीचे आ चुका है। जो ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म है बोफा सिक्योरिटीज़, उसने zomato को रेटिंग डाउनग्रेड कर दी है, न्यूट्रल कर दी है। उनका कहना है कि आगे की तिमाही में अगर कंपनी का घाटा हाई रहता है तो पीयर्स के मुकाबले वैल्यूएशन गैप कम हो सकता है। BofA Bank of America Securities ने zomato के शेयर पर अपनी रेटिंग घटा दी है, न्यूट्रल कर दी है। प्रति शेयर प्राइस टारगेट उन्होंने अस्सी रुपये का रखा है। चार मई को आ, 2022 को लगातार इन्होंने रिकॉर्ड लो बना दिया है। अभी जो इनका प्रॉफिटेबल ग्रोथ है वो निवेशकों का फोकस प्रॉफिटेबल ग्रोथ पर हो गया है। अगर कंपनी घाटा हाई रहता है तो पीयर्स के मुकाबले वैल्यूएशन गैप कम हो सकता है और संभावित ब्लिंकिट डील से उम्मीद है। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूं, zomato का दिसंबर तिमाही में घाटा था और कंपनी घाटा कम करने में कामयाब भी रही है। इस दौरान तिरसठ पॉइंट दो करोड़ का घाटा हुआ था। पिछले एक साल में कंपनी को तीन सौ बावन करोड़ के नुकसान में थी, लेकिन अभी कंपनी को घाटा कम किया है। लेकिन फिर भी निवेशक को चाहिए पेपर पर कोई भी कंपनी। इशू प्राइस था इस शेयर का 76 और अभी ये शेयर जो है चल रहा है लगभग लगभग 61 के भाव पर, काफ़ी अच्छा टूट गया है। बोफा की डाउन ग्रेडिंग के बाद इस शेयर में एक शार्प करेक्शन देखने को मिला है। एक बहुत ज़बरदस्त डाउन साइड का मूवमेंट इस शेयर में देखने को अभी मिल रहा है। दोस्तों, यहाँ पर है, ये देखिए, आप सभी देखिए, यहाँ पर ये चार्ट है Zomato कंपनी का, और यहाँ पर आप देखेंगे कि एक बहुत ही शार्प डाउन साइड का मोमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दोस्तों, एक बॉक्स के अंदर से ये शेयर ने ब्रेकआउट भी किया था, वो ब्रेकआउट बुरी तरह से फेल हुआ और उसके बाद एक शार्प डाउन साइड मोमेंट। दोस्तों, इतना बड़ा मोमेंट यदि किसी शेयर में होता है, आज लगभग छः परसेंट का डाउन साइड का मोमेंट इस शेयर के अंदर है, तो कहने का मतलब गिरावट लंबी जाएगी। ये शेयर एक बहुत अच्छी कंपनी का शेयर है, Zomato बहुत अच्छा काम भी कर रही, लेकिन इस शेयर के अंदर गिरावट इसकी रेटिंग के डाउनग्रेड होने के कारण आई है। अभी जिन निवेशकों का इस शेयर के अंदर पैसा है दोस्तों, अभी स्टॉप लॉस का क्या कर सकते हैं आप? सत्तर पिछहत्तर का स्टॉप लॉस आप मानकर निकलते तो निकल जाते, अभी साठ पर शेयर आ चुका है। अभी आप क्या करेंगे? एक बहुत ज़बरदस्त निगेटिव मूवमेंट इस शेयर ने दे दिया है। हालांकि सभी शेयर गिर रहे हैं, लेकिन इस शेयर ने एक और निगेटिव मूवमेंट, नीचे की तरफ का मूवमेंट दे दिया है। ऐसे में निवेशकों को बहुत बड़े-बड़े नुकसान हो रहे हैं। ऐसे में निवेशक जो किसी भी घाटा करने वाली कंपनी के अंदर निवेश करने से घबरा रहे हैं, क्योंकि इस कंपनी भी लगातार घाटा कर रही है। क्वार्टर फोर के रिजल्ट कैसे आते हैं ये देखना बहुत ज़रूरी है। अगर वो रिजल्ट यहाँ पर सही नहीं आते तो ये जो डाउन साइड का मोमेंट है ये और बड़ा हो सकता है। कंपनी के अंदर आपको चालीस रुपये तक के भी लेवल देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, वीडियो है केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए। आपको पैसा लगाना है या निकालना है, आप अपनी स्वयं की रिसर्च भी जरूर करें। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी यदि Zomato के ऊपर लगातार इस तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Zomato के बारे में पल पल की अपडेट आपको मिलेगी, लेकिन थोड़ा सा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और वीडियो के नीचे कमेंट करके भी बताइए। धन्यवाद।